So hello and welcome to all of you on the platform of Blade Learner K twelve. Revision series में जो अगला चैप्टर है उसको आज शुरू करेंगे, colonialism and countryside. By the way, अगर आपने पिछले चैप्टर की रिवीजन सीरीज की वीडियो नहीं देखी है किंग्स एंड क्रॉनिकल्स की, तो आप उसे देखें। एंड उस चैप्टर के शॉर्ट नोट्स को अवेल करने के लिए है तो चूंकि फ्री में, बट आपसे हमने एक छोटी सी डिमांड रखी है। उस वीडियो को जब आप देखेंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक आएगा, उस लिंक में गूगल फॉर्म के लिंक है, वहाँ पे क्विज एक सेट किया हमने, पांच सवाल बहुत आसान पूछे जाएंगे, उनका जवाब देके आप शॉर्ट नोट्स अवेल कर सकते हैं। Try to attempt the question and सही बनाने की कोशिश करें। इसी तरीके से आपको अगर इस चैप्टर के शॉर्ट नोट्स चाहिए, आपको PPT में आगे पता चलेगा कि किस क्वालिटी के शॉर्ट नोट्स आपके लिए रिवीजन में काम आ सकते हैं, प्री बोर्ड के समय में बहुत काम आ सकते हैं, एंड बोर्ड्स के समय में जो बिफोर वन डे रिवीजन होता है उसमें तो बिल्कुल ही काम आएंगे। तो आपको इस चैप्टर के भी शॉर्ट नोट्स अगर अवेल करने हैं, वही प्रोसेस है, हमने एक लिंक तैयार की है गूगल फॉर्म की। मेक श्योर कि आप जो डेटा फिल करें वो एकदम सही फिल करें, क्योंकि बहुत बार बच्चे गलत ईमेल डाल देते हैं, गलत फ़ोन नंबर डाल देते हैं, तो हम उनको डिलीवर नहीं कर पाते। ठीक है, तो कोशिश करें कि मेल और फ़ोन नंबर दोनों ही आपके सही हो, एक्यूरेट हो, ताकि हम लोग जो है आपके जवाबों को एनालाइज करने के बाद आपको वो शॉर्ट नोट्स भेज सकें। So here we are starting the revision series from second chapter. ये जो हमारा नाइन्थ चैप्टर था उसमें तो हमने देख ही लिया, दसवें चैप्टर को शुरू करते हैं। स्टार्टिंग विद द कंटेंट्स, क्या क्या पढ़ने वाले हैं। वैसे तो बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है, बट उसको अगर हमें कंसाइज मैनर में देखना हो तो शुरुआत करेंगे परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम के साथ कि भाई परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम था क्या। परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम के बाद ज़मींदारी के फेलियर को देखेंगे कि क्यों बार बार ज़मींदार फेल कर रहे थे, फिर जोटेदार कौन थे, कैसे इनका उदय हो रहा था एंड इनके उदय से क्या इंपैक्ट पड़ता है रूरल बंगाल की पॉलिटिक्स में, उसको देखेंगे। रेजिस्ट ऑफ ज़मींदार, ये बात बहुत आश्चर्यजनक है कि ज़मींदार एक के बाद एक फेल तो कर रहा है, बट उनकी जो ज़मीनें हैं वो जा नहीं रही है, तो उसके पीछे क्या कारण था उसको भी देखेंगे। फिर पहाड़ियाज कौन थे, पहाड़ियाज का ब्रिटिशर्स के साथ क्या लफड़ा होता है उसको समझेंगे। संथाल्स कौन थे, कैसे बुलाए गए एंड जिन्होंने बुलाया उनके खिलाफ कैसे बगावत करते हैं उसको देखेंगे। And the last the accounts of Buchanan, Francis Buchanan के जो अकाउंट्स है, जो इनके टेक्स्ट हैं, जिनके थ्रू हम लोग इन सारी चीज़ों को पढ़ रहे होंगे, बहुत बड़ा योगदान है इनका बंगाल की पॉलिटिक्स को हिस्टोरियन के तौर पे, ज्योग्राफर के तौर पे, सर्वेयर के तौर पे जिस तरीके से उन्होंने रिकॉर्ड करा है उसको देखेंगे। एंड इस सवाल को भी देखेंगे कि क्या बुकैनन के जो टेक्स्ट है वो हमारे लिए लाभदायक है, क्या ये रिलायबल है या नहीं है। Starting with the permanent settlement system in the next slide. So here we have the permanent settlement system. शुरुआत करेंगे इसके बेसिक नीड से कि क्यों इसकी ज़रूरत थी, why this system was needed, and फिर इसके बाद देखेंगे कि इस सिस्टम के फीचर्स क्या-क्या थे। इसको ज़मींदारी प्रथा भी कहते हैं, इसको स्थायी बंदोबस्त भी कहते हैं हिंदी में, तो इसके फीचर्स को जानेंगे। Then we will talk about the hierarchy कि भाई ये जो हमारा सिस्टम बनाया गया था इसके अंदर प्रशासनिक हायरार्की किस तरीके से थी, संरचना किस तरीके से थी। वाई नीडेड, जब बंगाल को कॉन्कर किया जाता है, बंगाल को कॉन्कर किया जाना मतलब सत्रह सौ सत्तावन में बैटल ऑफ प्लासी हुआ और 1764 में जब बैटल ऑफ बक्सर में दोनों ही बैटल में जब ब्रिटिशर्स विजयी होते हैं, बंगाल उनकी मुट्ठी में आ गया।
ओके, अब जब बंगाल इनकी मुट्ठी में आ गया है तो इनको बंगाल से पैसे कमाने हैं। एंड बंगाल में उस जमाने में बिहार, झारखंड, उड़ीसा और बहुत सारे इलाके आते थे आपके छत्तीसगढ़ के भी, तो इसके लिए उनको क्या, झारखंड तो आता ही था, तो इसके लिए अब ये सारे फर्टाइल लैंड्स हैं, तो यहाँ पे पैसा ज़्यादा बन सकता है अगर हम एग्रीकल्चरल आउटपुट बढ़ा दे तो। तो फर्स्ट थिंग वॉज हमें लैंड सेटलमेंट डालना पड़ेगा ताकि हम एग्रीकल्चरल आउटपुट बढ़ा सके। एंड एग्रीकल्चरल आउटपुट अगर हम बढ़ाने में कामयाब होते हैं तो बंगाल में जो लगातार अकाल की समस्या है उसको भी हम लोग चेक कर पाएंगे, उसको भी हम लोग रोक कर पाएंगे। एंड इसके अलावा ऐसा हमें सिस्टम लाना पड़ेगा जिससे जो किसान है एंड जो अथॉरिटी जो लैंड होल्ड कर रही है वो अपने आप को एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के पोस्ट पे समझे एंड एग्रीकल्चर में इन्वेस्टमेंट भी करे, क्योंकि जब तक एग्रीकल्चर में इन्वेस्टमेंट नहीं होंगे तब तक लगातार ग्रोथ करना नामुमकिन है। So this was basically the need of permanent settlement system. बाकी अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए, आंसर राइटिंग सीरीज में इनरोल करें, आपको बताया जाएगा कि कैसे आंसर्स लिखते हैं। हमने हर एक स्टूडेंट के साथ इंडिविजुअल मीट की है, जो लोग आंसर्स नहीं सबमिट कर पाते अलग-अलग रीजंस है। और ये मिथ हटा दो कि ये English medium के लिए ही है, Hindi medium के बच्चे भी इनरोल कर सकते हैं। सवाल Hindi में होते हैं, आप जवाब भेजोगे Hindi में भी जवाब चेक किए जाएंगे। अगर आप पे ज़्यादा काम करने की ज़रूरत होगी तो हम लोग ज़्यादा काम करेंगे। कुछ कुछ बच्चे हैं जिनको हमने इंडिविजुअली मीटिंग दी है, इंडिविजुअल कंसल्टेंसी दी है, आधे आधे घंटे चालीस चालीस मिनट की। तो इस, इस वहम से आप निकल जाए कि ये जो आंसर राइटिंग कोर्स है केवल टॉपर्स के लिए है। We do not want any kind of hierarchy कि भाई ये टॉपर है तो इसको ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगी और ये अगर बिगिनर लेवल पे है या मॉडरेट लेवल पे है तो उस पर काम नहीं करेंगे। सब पे काम करना है। एंड आपकी आंसर राइटिंग जो है ये ना केवल आपके बोर्ड में काम आएगी बल्कि आगे आप कुछ भी लिख दिख रहोगे, because answer writing is all about style. Content आपका सुधार रहे हैं हम लोग वीडियो के जरिए, ओके, कंटेंट पार्ट में इशू है, रेफर वीडियो, बट जो स्टाइल ऑफ राइटिंग है, कैसे हम लोग अलग अलग स्टाइल ऑफ राइटिंग यूज करके, और यही चीज़ें आप आगे कहीं भी कुछ भी लिखोगे ना, बीट आर्टिकल बीट ऐसे, तो आपको बहुत मदद मिलने वाली है। आंसर राइटिंग कोर्स के बारे में अगर आपको जानना है कैसे अवेल कर सकते हैं, क्या-क्या फीचर्स हैं, कब तक वैलिडिटी है, आने वाले समय में इसमें और भी सब्जेक्ट हम लोग जोड़ सकते हैं, सोशियोलॉजी हो गया, साइकोलॉजी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, यहाँ पे नीचे नंबर आ रहा है, वहाँ पे आराम से कॉल करें, इत्मीनान से पूछे कि क्या-क्या चीज़ें आपके लिए अवेलेबल हैं एंड जो भी वहाँ पे हैंडल कर रहे होंगे आपको सारी चीज़ें आपको बहुत तफसील से बता देंगे। Coming to the features of permanent settlement system कि क्या फीचर्स से स्टार्ट किया गया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। जमींदारी प्रथा भी कहते हैं इसे, क्योंकि इसमें जमींदार को इंटरमीडिएरी के तौर पे कहा गया। ब्रिटिश प्रशासन ने कहा कि हम रैयतों के यहाँ जाके, किसानों के यहाँ घर घर जाके टैक्सेस नहीं ले सकते, for that we will need to have an officer. और ये जो ऑफिसर है ये जमींदार होगा। अच्छा, जमींदार थे कौन? जमींदार पहले से ही बहुत जो इन्फ्लुएंशियल लोग होते थे गांव देहातों में, शहरों में, जो मुगल एरा में जिनकी अच्छी खासी अथॉरिटी होती थी, इनको ही इन्होंने ऑफिशियली जमींदार बनाया। एंड मुगल एरा में जो जमींदार थे उनसे ही जमींदार बहुत अलग थे, क्योंकि मुगल एरा में जो जमींदार थे उनके पास परमानेंट ओनरशिप नहीं होती थी। यहाँ पे इनको परमानेंट ओनरशिप दी गई तब तक के लिए जब तक कि वो अपने लैंड रेवेन्यू के पेमेंट में डिफॉल्ट नहीं करते। अगर वो करेंगे तो उनसे फिर वो परमानेंट ओनरशिप छीन ली जाएगी, उनकी ज़मीनों का ऑक्शन कर दिया जाएगा। Now coming to the hierarchy, अच्छा, फीचर्स में कुछ डिमेरिट्स भी थे, कुछ मेरिट्स भी थे, क्योंकि अगर आपसे ऐसे सवाल छह मार्क्स में पूछ लिया जाए तो आपको बताना पड़ेगा। बेसिक फीचर्स में तो आप चले दो तीन पॉइंट लिख के निकाल सकते हैं, यहाँ पे मेरिट्स और डिमेरिट्स दोनों आपको बताने पड़ेंगे। मेरिट्स में सबसे बड़ी जो मेरिट थी दैट इज कि रेवेन्यू डिमांड को फिक्स रखा गया था। मतलब हमने ये डिमांड फिक्स रख दिया कि ये जो डिमांड है हम लोग इस ज़मीन से एक करोड़ रुपए सालाना आपसे रेंट लेंगे, आज भी इतना ही रुपया लेंगे, आज से आने वाले दस साल बाद भी इतना ही लेंगे, बीस साल बाद भी इतना ही लेंगे। इससे क्या हुआ, जमींदारों को ये पता चल गया कि हमें कितना टारगेट मीट करना पर ईयर, और उन्हें ये भी पता चल गया कि अगर इतना टारगेट हम लोग मीट कर लेते हैं तो इसके बाकी के जितने पैसे हमारे पास बचते हैं वो मेरे पास है। और कंपनी ने ऐसा इसलिए दिया था सरप्लस जमींदारों को रखने का अधिकार कि वो चाहती थी जमींदार इसको वापस खेतों में इन्वेस्ट करे, रेतों का भला होगा, रेतों के पास अच्छे अच्छे इक्विपमेंट्स आएंगे, उनकी कमाई बढ़ेगी, जमींदार की तो अपनी वाहवाही होगी ही होगी। डिमेरिट्स क्या क्या थे? ये जो फिक्स्ड रेवेन्यू रखा गया था तो अंग्रेजों ने ऐसा एंटिसिपेट किया कि आगे चल के अगर हमें प्राइसेस बढ़ाने पड़ेंगे, जैसे जैसे एग्रीकल्चर आउटपुट के प्राइसेस बढ़ेंगे तो हम तो डिमांड अब बढ़ा नहीं सकते, क्योंकि हमने कहा है कि एक ही बार रखेंगे तो एक ही बार में ज़्यादा करके रख देते हैं ताकि आने वाले बीस तीस सालों तक हमें चेंज करने की कोई आवश्यकता ना पड़े। So there was a high demand, और ये इनवेरिएबल डिमांड था, मतलब बंजर ज़मीन पे भी आपको उतने ही पैसे देने थे और उसी जगह पे अगर कोई फर्टाइल लैंड होता था तो भी वहाँ पे उतने ही पैसे देने थे। तो जो बंजर ज़मीन के किसान होते थे उनको बड़ी दिक्कत होती थी। फिर सरप्लस तो आता था, बहुत सारे ज़मींदार थे जिनके पास सरप्लस होता था। लेट सपोज एक करोड़ की इनको डिमांड देनी है, डिमांड मतलब पैसा देना मार्च में, और इन्होंने प्रोडक्शन करवा लिया अपने किसानों से सवा करोड़ का, तो बदले में जो पच्चीस करोड़ बचते हैं इनके पास सरप्लस है, इनके पॉकेट में आती है। अब इसको ये खेतों में नहीं लगा रहे थे, इसको ये वापस फार्मिंग में इन्वेस्ट नहीं करके अपने लग्जीरियस पर्पसेस के लिए इन्वेस्ट करने लगे थे। तो they were the careless persons जिनको रिक्रूट किया गया था। हायरार्की की बात करें तो सबसे पहले कंपनी आता था, सबसे पहले कंपनी, then जमींदार एंड देन कम, हमारे रैयत होते थे। अगर फ्लो ऑफ रेवेन्यू की बात करें तो रैयत से जो रेवेन्यू है वो जमींदार के पास जाता था और जमींदार से जो रेवेन्यू है वो जमींदार कंपनी के खजाने में जमा करते थे। परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम में एक हैक ये भी था कि अगर ड्यू डेट से पहले किसान जो जमींदार है वो पेमेंट नहीं करता है तो उसकी ज़मीनों को कॉन्फिस्केट कर लिया जाएगा according to sunset law. Sunset law मतलब इकतीस मार्च का ड्यू डेट है तो इकतीस मार्च की शाम तक सनसेट होने तक पेमेंट नहीं आया, मतलब आपकी जो जागीर दी है, ज़मींदारी हमने दी है, वो जब्त की जाएगी एंड उसको अब बेच देंगे, ऑक्शन हो जाएगा उसका। आपने अपनी किताब में एग्जाम्पल भी देखा होगा, मेहताब चंद की ज़मीनों की ऑक्शन की जा रही है। So that was all about the permanent settlement system. अब ये बात जानेंगे कि क्यों मेहताब चंद जैसे ज़मींदारों की जो ज़मीनें हैं उनको ऑक्शन किया जा रहा था। Coming to the failure of zamindar. So here in this slide we will discuss about the failures of zamindar कि क्या-क्या कारण थे। तो चार कारण थे। पहला हाई डिमांड, फिर पावरलेस जमींदार, जमींदारों की जो पावर थी उसको कर्टेल कर दिया गया, फिर जो डिमांड थी वो बहुत रिजिड थी उसके बारे में देखेंगे, फिर प्राइसेस बहुत लो थे जिसके कारण से उतना पैसा नहीं इकट्ठा हो पा रहा था। हाई डिमांड मतलब रेवेन्यू डिमांड बहुत हाई सेट किया गया था, तो बहुत सारे किसानों के लिए तो किसान ही तो जमींदारों को अल्टीमेटली पैसा देते थे ना, तो बहुत सारे किसानों के लिए मुश्किल था कि भाई इतना डिमांड वो फुलफिल कर पाएंगे। ओके, और क्यों डिमांड ऐसा फिक्स किया गया? मैंने बताया कि कंपनी ने कहा कि हम ये डिमांड फिक्स रख देंगे आने वाले पचास साल, साठ साल या कभी हमें इसके बदलने की हमने नहीं सोची है, तो हम लोग इसको ज़्यादा करके ही रखेंगे। लेट सपोज हमने एक सामान बनाया नाइनटीन एटीज़ में, एक स्कूटर बनाया और उस स्कूटर की प्राइस हमें नहीं बदलनी है, दो हज़ार बाईस में भी उस स्कूटर की प्राइस उतनी ही रखनी है। तो अगर हमने नाइनटीन एटीज़ में जो स्कूटर बनाया था उसकी प्राइस उस ज़माने के अकॉर्डिंग दो सौ पचास रुपये रखते, जो उस ज़माने के अकॉर्डिंग फीजिबल थी, तो आज अगर दो सौ पचास के स्कूटर बेच रहे होते हम तो भारी नुकसान होता, हो सक-, हो सकता था कि हम लोग दिवालिया भी हो जाए। तो हम लोग इस लॉस को एंटिसिपेट करने के लिए क्या करेंगे, उस टाइम के हिसाब से आज की इन्फ्लेशन को एडजस्ट करके प्राइस रख देंगे थर्टी थाउजेंड। ये थर्टी थाउजेंड उस ज़माने के लोगों के लिए बहुत महंगा लग रहा होगा, बट आज के ज़माने में थर्टी थाउजेंड में एक रीजनेबल स्कूटर मिल सकता है। तो दैट वाज द थिंग कि ये ब्रिटिशर्स ने सोच के इस हिसाब से इतना जो भारी भरकम डिमांड है वो रखा। रिजिड डिमांड से हमारा क्या मतलब है? रिजिड डिमांड से हमारा मतलब है कि डिमांड वाज इनवेरिएबली लिवाइड, मतलब फर्टाइल लैंड के लिए भी उतना ही डिमांड आपको देना है। डिमांड मतलब पैसा, टैक्सेस, और किसी बैरन लैंड, ज़मीन जो बंजर है उसके लिए भी आपको उतने ही पैसे देने हैं। ये कहीं से भी जस्टिफाइड नहीं था। कारण क्या था? पुअर असेसमेंट। जमींदारी सिस्टम को लागू करने से पहले होमवर्क नहीं की थी ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने, एंड इस पुअर असेसमेंट के चलते ये जो गलती है वो हुई है। फिर जमींदार को अथॉरिटी तो दी गई थी, सॉरी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो दी गई थी, बट अथॉरिटी इनसे छीन ली गई, क्योंकि अंग्रेजों को लगा कि इस आदमी को हमने ज़मीन दे दी है, इस आदमी के अंदर इतने गांव हैं, अगर हम इसे अथॉरिटी भी देंगे ना तो ये कल को हमारे पर चढ़ के और हमारे खिलाफ बगावत कर सकते हैं, इसीलिए सारी इनकी अथॉरिटी हटा लो। पहले के टाइम में जमींदार जो होते थे उनके पास कुछ अपने ट्रूप्स होते थे, सेना की टुकड़ी होती थी छोटी छोटी। अंग्रेजों ने कहा कि इस टुकड़ी को आप हटा दो, आपको किस लिए टुकड़ी की आवश्यकता है, आपको खुद के प्रोटेक्शन के लिए ज़रूरी है, तो हमारे लिए आपके पास तो एक लोकल पुलिस है, जो हमारी लोकल पुलिस है वो आपके हमेशा प्रोटेक्शन में तैनात है। उसके बाद जमींदार पहले कचहरी भी लगाया करते थे जिसमें लोकल मामलों के डिस्प्यूट्स जो हैं वो निपटाया करते थे वो। तो जमींदार को कहा गया कि अब ये जो कचहरी आप हटा दो, क्योंकि हमारे जो कलेक्टर साहब हैं उनके अंदर हमने ये जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन डाल दिया है, वही सारा निपटारा कर देंगे। इसीलिए कलेक्टर को डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी कहते हैं, पहले वो जुडिशियल फंक्शन भी परफॉर्म किया करते थे। तो अब ज़मींदारों को जब कोई अथॉरिटी है नहीं इनके पास, तो रैयतों को पता था, किसानों को पता था कि भाई अगर हम पेमेंट नहीं देते अपने ज़मींदार साहब को तो वो लीगली हम पे कुछ कर नहीं सकते। अब उनके पास छोटी आर्मी भी नहीं है जो हम पे दबाव बना सके, नहीं हमारे खिलाफ कचहरी में वो कुछ फैसला ले सकते हैं। सारी चीज़ें ब्रिटेन की हुकूमत के हाथों में है, ईस्ट इंडिया कंपनी की हुकूमत, हुकूमत के हाथों में है। तो रईस जो है कभी कभी डेलिबरेटली पेमेंट नहीं देते थे कि जाने दो ज़मींदार को, इसकी ज़मीन जो, जो है उसको ऑक्शन हो जाने दो। एक बहुत बड़ा कारण था लो प्राइसेस। सेवनटीन नाइन्टीज़ के बाद से जब से ये परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम आता है तभी से ये एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट के जो प्राइसेस थे ग्लोबली बहुत लो थे, बहुत कम थे। एंड इससे क्या होता है, इवन तो आपकी प्रोडक्शन तो हो रही है ज़्यादा, लेकिन आपके प्राइसेस कम है तो आपका आउटपुट ज़्यादा नहीं निकल रहा। लेट सपोज अगर हम एक टन प्रोड्यूस करके दे रहे हैं और हमारे जो कमाई है वो प्राइसेस के चलते उतनी हो ही नहीं पा रही। लेट सपोज एक किलो का दाम है चालीस रुपये, ठीक है, और ये गिर के आ गया एक किलो का दाम अब बीस रुपये। तो अभी हमने पहले अगर हम लोग दो किलो बेचते तो अस्सी रुपये मिलता, अभी हम लोग चार किलो बेचेंगे तो अस्सी किलो मिलेगा। तो इवन तो हमारा प्रोडक्शन ज़्यादा है बट आउटपुट नहीं निकल के आ रहा, उतनी कमाई नहीं हो पा रही। So that was one of the reason. इसके अलावा ज़मींदारी की जो पावर है, ज़मींदारों से जब छीन ली गई, ट्रूप सब नहीं लगा सकते, वो कचहरी नहीं लगा सकते, तो क्या होता है गाँव में जो बड़े बड़े रैयत होते थे, ऐसे रैयत जिनके पास अच्छी खासी ज़मीनें होती थी जो ज़मींदारों ने उन्हें दी है, और जो कभी-कभी पैसा ज़्यादा कमा लेते थे व्यापार के ज़रिए, तो बाकी के छोटे-मोटे रैयत को लोन देना शुरू कर देते थे, मनी लेंड करना शुरू करते थे। उनको कहा गया जोटेदार। जोटेदार ज़मींदार से बहुत छोटे थे, लेकिन रैयत से अलग थे। वो बड़े रैयत होते थे, उनके पास अच्छी खासी ज़मीन होती थी, वो व्यापार भी करते थे और अपने आसपास के गाँव के छोटे-मोटे किसानों को मनी लेंड किया करते थे। इनका इन्फ्लुएंस ऑब्वियसली ज़मींदारों से ज़्यादा होगा, क्योंकि ज़मींदार जो है शहरों में रहते हैं और वो कभी भी अपने गाँव वाले की सुनते तो है नहीं, लेकिन जोटेदार इन टाइम्स ऑफ नीड अपने रैयत की मदद कर रहे हैं। तो जोटेदार जो है वो बढ़िया इन्फ्लुएंस होल्ड करते थे अपने किसानों के ऊपर। तो जोटेदार कभी-कभी भड़काया करते थे किसानों को कि तुम जो है ज़मींदार को पेमेंट मत दो टाइम पे, इससे क्या होगा कि उसकी ज़मीनों को कॉन्फिस्केट कर लिया जाएगा, जब्त कर लिया जाएगा और मैं फिर नया ज़मींदार बनूंगा। अगर उसकी ज़मीनों का ऑक्शन होगा तो मेरे पास इतने पैसे हैं, मैं खरीद के नया ज़मींदार बनूंगा, फिर तुम लोगों के लिए चीज़ें जो है बहुत आरामदायक बनाऊंगा, कंफर्टेबल बनाऊंगा। So that was the rise of zamindar, जोटेदार सॉरी, एंड कैसे उन्होंने ज़मींदार के पोजीशन को चैलेंज किया वो आप देख सकते हैं। अब आपको एक चीज़ बतानी ज़रूरी है कि ज़मींदारी जो है फेल तो होती थी, इनको कॉन्फिस्केट भी किया जाता था, जब्त भी किया जाता था, बट ज़मींदार अलग-अलग पैतरे लगाते थे कि कैसे भी करके इनकी जो ज़मीनें हैं वो बची रहे, कैसे भी करके इनकी जो ज़मीनें हैं इवन तो उनका ऑक्शन तो हो बट उनके पास ही रहे। तो क्या-क्या तरीके थे, क्या-क्या पैतरे थे रेजिस्ट करने के ज़मींदारों के पास, उसको देख लेते हैं। सबसे पहला तरीका था फिक्टिशियस सेल, ठीक है, फिक्टिशियस सेल। उसके बाद देखेंगे सब्सिक्वेंट ऑक्शंस, ये बहुत एक इंपॉर्टेंट टेक्निक थी। उसके बाद बाय लाठियाज, बाय फोर्स, उसके बाद बाय लॉयल्टी। फिक्टिशियस सेल क्या होता है, जब हम किसी आदमी को कोई सामान बेचते हैं एंड वो जो आदमी है उसका रियल बेनिफिशियरी नहीं है। लेट सपोज मैंने आपको एक कार दी है, ठीक है, आपने एक लॉटरी जीती और मैंने आपको एक कार दिया, बट आप उस कार को इस्तेमाल नहीं कर रहे, उस कार को आपके मालिक इस्तेमाल कर रहा है, मतलब आपके मालिक ने आपको इस्तेमाल किया उस कार को प्राप्त करने के लिए, that is called fictitious sale, ठीक है। तो ज़मींदार क्या करते थे फिक्टिशियस सेल के में दो तरीके होते थे। एक तो कि ऐसे लोगों को ऑक्शंस में पार्टिसिपेट करने को कहते थे जो उनके ही लोग होते थे, एंड वो जब ज़मीनें खरीद लिए, मतलब जो ज़मींदारों की ज़मीन है उसकी ऑक्शन में पार्टिसिपेट कौन कर रहा है, उनके ही सर्वेंट, एंड उनके जो सर्वेंट अगर ज़मीनें खरीदेंगे तो वापस ज़मींदार ही तो ओनर्स है ना, इनडायरेक्टली ओनर तो वही है। और एक बहुत अच्छा तरीका होता था प्रॉपर्टीज़ को वुमेन के अधिकार में ट्रांसफ़र करने का, क्योंकि इस तरह कंपनी के कानून के तहत अगर महिलाओं के अख्तियार में कोई भी प्रॉपर्टी है तो हम लोग उसे छीन नहीं सकते, कब्जा नहीं कर सकते। तो ज़मींदार ऑफर अपनी वाइफ के नाम पे, अपनी मदर के नाम पे, कभी-कभी अपने महिला रिलेटिव कोई है तो उनके नाम पे अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर देते थे। फिर जब ईस्ट इंडिया कंपनी के एम्प्लॉय आते थे तो कहते थे कि ये प्रॉपर्टी तो हम पे बिलोंग ही नहीं करती, ये हमारी महिला के नाम पे है, तो आप तो इसे छीन नहीं सकते। तो इवन तो ये है महिला की, बट इनडायरेक्टली ऑनर कौन है, बेनिफिशियरी कौन है, ज़मींदार ही तो है। तो ये सारी चीज़ें जो है फिक्टिशियस सेल के कैटेगरी में आती है। फिर एक बहुत अहम तरीका था फिक्टिशियस ऑक्शन का, सॉरी सब्सीक्वेंट ऑक्शन का। इसके जरिए क्या करते थे, लेट सपोज किसी ज़मींदार की जो ज़मींदारी है, ज़मींदारी मतलब जो ज़मीनें हैं वो ऑक्शन के लिए गई है, एंड वहाँ पे उसके जो सर्वेंट्स हैं वो पार्टिसिपेट करके ज़्यादा बोली लगा के वो ज़मीनें खरीद लेते हैं। फिर उसका सर्वेंट ने ज़मीन खरीदी, लेट सपोज ए नाम का सर्वेंट है, उसने ही ज़मीन खरीदी, उसने एक दो महीने के बाद डिफॉल्ट कर दिया, फिर वापस से वही ज़मीन ऑक्शन के लिए जाएगी, फिर उसी ज़मीन को ज़मींदार के दूसरे सर्वेंट, सर्वेंट बी ने खरीद लिया।
वो भी ऐसा ही करेगा, एक दो महीने ज़मीनें रख के और फिर पैसा नहीं देगा, उसका भी डिफॉल्ट होगा, तो फिर ये ज़मीन जो है ऑक्शन के लिए जाएगी। फिर तीसरा ज़मींदार को सर्वेंट आएगा सी, वो ज़मीन को खरीदेगा। इसी तरीके से सब्सिक्वेंट डिफॉल्ट होगा और सब्सिक्वेंट ऑक्शन होगा। फिर लास्ट में थकार की सड़क कंपनी ज़मींदार साहब के पास ही आएगी कि देखिए अभी जो नए ओनर्स आ रहे हैं वो तो बिल्कुल ही पे नहीं कर रहे हैं, तो आप ही कम दाम पे इसको खरीद लें, वापस से हम चाहते हैं कि ज़मीनें जो हैं आपको रिस्टोर कर दी जाएँ। तो ये सब्सिक्वेंट ऑक्शंस भी एक तरीका होता था। लास्ट में अगर इन दोनों से भी काम नहीं बना तो ज़मींदार क्या करते थे, अगर किसी और ने ज़मीनें खरीद ली है, अगर किसी और ने ज़मींदार की ज़मींदारी खरीद ली है, तो वो अपने जो चुनिंदे फोर्स थे, चुनिंदे लाठियाल्स होते थे, उनको भेजते थे, धमकाते थे कि तुम ज़मीनें खाली कर दो, रंगदारी मांगते थे। तो एक तरीका ये था। और एक तरीका था बाय लॉयल्टी, यानी कि लेट सपोज ज़मींदारों ने सारा टेक्निक लगा लिया, लाठियास भी भेजे, फिक्टिशियस सेल भी करवा ली, फिर भी कुछ काम नहीं हुआ, सब्सिक्वेंट ऑक्शन भी करवा के देख लिया, बट कुछ काम नहीं हुआ, किसी और ने उनकी ज़मीन खरीद ली। तो अब जो उनकी ज़मीनें किसी और के हाथ में चली गई है, तो ज़मींदार अपने जो रैयत थे ना, जो पहले उनके अंडर काम करते थे, लेट सपोज इस इलाके के जितने भी रैयत हैं, पहले ये ज़मींदार ए के पास थे, अब ये ज़मींदार बी के पास है, तो ज़मींदार ए क्या करेंगे, अपने रैयत को भड़काएंगे कि देखो तुम्हारे लिए हमने इतना काम किया था, हम तुम्हारे हमेशा नीड में खड़े थे, ये जो नया ज़मींदार आया है ये तुम्हारे कोई काम का नहीं है। लाइक काइंड ऑफ किंगशिप का रिलेशन बन जाता था रैयत और ज़मींदार के बीच में कि हमारा राजा जी है। तो ज़मींदार इनको भड़काया करते थे एंड अल्टीमेटली रैयत क्या करते थे, नए जो ज़मींदार हैं, नए जो ओनर्स हैं, उनके खिलाफ बगावत करके ईस्ट इंडिया कंपनी को कहते थे कि ये ज़मींदार हमें एक्सेप्टेबल नहीं है, पुराने ज़मींदार को रिस्टोर करो। तो इस तरीके से भी एक पैतरा ये भी था कि कैसे ज़मींदार अपनी ज़मीनों को वापस लिया करते थे। So that were some tools and tactics जो ज़मींदार इस्तेमाल किया करते थे। Now coming to the thing कि ये जो ज़मींदारी थी एंड ये जो परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम था, बंगाल की जितनी भी चीज़ें थी, इसको लेके इस चैप्टर में एक रिपोर्ट पब्लिश हुआ था ब्रिटिश पार्लियामेंट में। उस रिपोर्ट के बहुत गहन इम्पैक्ट थे, उसको भी देखेंगे और इस रिपोर्ट को पब्लिश करने की ज़रूरत क्या पड़ी, उस रिपोर्ट में क्या-क्या चीज़ें थी, उसको पढ़ लेते हैं एक बार। So that report was fifth report. Fifth report देखेंगे। फिफ्थ रिपोर्ट के बारे में सबसे पहले जानेंगे कि भाई ये फिफ्थ रिपोर्ट था क्या, why it was needed, then इसमें क्या-क्या चीज़ें थी, कंटेंट क्या था फिफ्थ रिपोर्ट का, what was in it, and इस फिफ्थ रिपोर्ट के इम्पैक्ट्स क्या होते हैं, इसको देख लेंगे। तो वाई नीडेड क्या होता है, 1776 के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर पार्लियामेंट ने रेगुलेशंस लगाने शुरू किए। रेगुलेशंस मतलब कड़ाई करनी शुरू की, कहा कि आप जो भी करते हो ना मैं ब्यौरा दो। इसके तहत उन्होंने कमिटीज़ बनाई, हर एक पाँच दस सालों पे एक कमेटी बनाई जाती थी जिनका काम क्या था, और ये जो कमेटी थी पार्लियामेंट ही बनाती थी। तो पार्लियामेंट एक कमेटी बनाती थी और इस कमेटी का काम क्या था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जितने भी मसाइल हैं उनके ऊपर एक रिपोर्ट तैयार करना। ऐसे ही ये पांचवी बार कमेटी बनाई गई और उन्होंने जो अपना रिपोर्ट पब्लिश किया 1813 में, उस रिपोर्ट को कहते हैं द फिफ्थ रिपोर्ट। इससे पहले चार रिपोर्ट और चार कमेटीज ऑलरेडी आके अपनी रिपोर्ट्स को सबमिट कर चुकी थी। और इस रिपोर्ट में क्या चीज़ें थी, मेन जो अट्रैक्शन था वो बंगाल के ज़मींदारी सिस्टम का था। व्हाट वर द कंटेंट्स, तो ये जो रिपोर्ट था 1002 पेजेस का था और इसमें मेजर जो कंटेंट्स थे वो तो पिटिशंस थे, क्योंकि ज़मींदार रैयतों के खिलाफ कुछ कर नहीं सकते थे। रैयत अगर पेमेंट में डिफॉल्ट करते हैं तो, तो ज़मींदार कोर्ट में पिटिशंस दिया करते थे। ऐसे ही रैयत ज़मींदारों के खिलाफ कोर्ट में पिटिशंस दिया करते थे। ऐसे कर करके बहुत भारी भरकम जो पिटिशंस है उनका जमावड़ा लग जाता था कोर्ट में। इनका ब्यौरा दिया गया था फिफ्थ रिपोर्ट में कि देखिए किस हिसाब से ज़मींदारों और रैयत में बन नहीं रही है एंड दोनों एक दूसरे के खिलाफ केवल पिटिशंस पे पिटिशंस डाल रहा। फिर स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट्स थे, कलेक्टर्स के रिपोर्ट्स थे, जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर रिपोर्ट्स थे, रेवेन्यू की चीज़ें थी उनका ब्यौरा था। एंड फिगर्स जो है इस रिपोर्ट में, फिफ्थ रिपोर्ट में जो फिगर्स हैं, चाहे वो अगर आ, अगर अकाउंटिंग फिगर्स की बात करें वो बहुत एग्जैजरेटेड था। वैसे ही किसी सिनेरियो को अगर इसमें प्रोजेक्ट किया गया है तो वो भी बहुत एग्जैजरेटेड था। इसमें कहा गया, आप जब उस सोर्स को पढ़ेंगे तो देखेंगे कहा गया कि बहुत बड़े बड़े ज़मींदार जो है लगातार डिफ़ॉल्ट करते जा रहा है, लेकिन वो डिफ़ॉल्ट करते थे, दैट इज़ एक्सेप्टेड, बट उनकी ज़मीनें नहीं छीनी जाती थी। इस फिफ्थ रिपोर्ट में ये नहीं दिखाया गया कि किस तरीके से टैक्टिक्स यूज़ क्या करते थे ज़मींदार। तो इसने एक ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ निगेटिव परसेप्शन बनाया पूरे के पूरे ब्रिटेन में कि ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है जिसको मोनोपोली दी गई है वो बंगाल में किस तरीके से शासन कर रही है। फर्टाइल लैंड है, अच्छे खासे लोग हैं, मेहनती लोग हैं, फिर भी इसके पास लैंड रेवेन्यू उतना अप्रोप्रिएट नहीं आता है। एक के बाद एक ज़मींदार डिफॉल्ट करते हैं, रईस पैसा नहीं दे पा रहे, तो कहीं ना कहीं कुशासन तो है ही है। तो यहाँ पे उस कुशासन को लेके हैवी डिबेट होता है इंग्लैंड में। एंड अल्टीमेटली बाकी के भी जो मैन्युफैक्चरर्स थे वो भी यही चाहते थे कि ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली हट जाए, क्योंकि मोनोपोली के चलते ही तो वो बंगाल में ब्रितानिया की हुकूमत के बदले वहाँ पे रूल कर रहा है। तो एंड ऑफ मोनोपोली की जाती है इंडिया में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के 1813 में कि अब आपके अलावा भी बहुत सारे लोग जाके वहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि हमने आप पे इतने दिनों तक जो भरोसा किया है आपने उसको तोड़ दिया है अपने कुशासन के जरिए। That was all about fifth report. मैंने आपको फिर बता दिया कि फिफ्थ रिपोर्ट में बहुत सारे जो फिगर्स थे एग्जैजरेटेड थे, बट ये चीज़ें जो है ब्रिटेन के लोगों को तो इनसाइड रिपोर्ट्स पता नहीं थी, तो उन्होंने इसी रिपोर्ट के बेसिस पे अपना रिएक्शन दिया एंड अल्टीमेटली जो डिबेट्स हुए उसके कारण मोनोपोली इनकी छिन गई 1813 में। यहाँ तक हमारी सारी कहानी रही बंगाल की। परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम, जमींदारी, जमींदारी के फेलियर, जोटेदारों के बारे में पढ़ा एंड फिफ्थ रिपोर्ट को देखा। अब बंगाल से उठ के निकल के चले आते हैं छोटा नागपुर के पठार में, राजमहल की पहाड़ियों में। यहाँ पे एक ट्राइब है, उनका सामना होता है बरतानिया की हुकूमत से, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन से। उसके बारे में पढ़ते हैं। सो द ट्राइब वाज पहाड़ियाज। पहाड़ियाज के बारे में हर एक चीज़ देखेंगे। सबसे पहले तो उनके जो बेसिक फीचर्स थे उसको देखेंगे, फिर पहाड़ियाज जो है उनके प्लेन्स में रहने वाले लोगों से कैसे ताल्लुकात थे, मतलब जो लोग मैदानी क्षेत्रों में रहते थे, चाहे वो ज़मींदार हो, व्यापारी हो या नॉर्मल आमजन हो, उनके साथ कैसे व्यवहार थे उसको देखेंगे। फिर पहाड़ियाज के ब्रिटिशर्स के साथ कैसे रिलेशन थे एंड क्यों इनके इन दोनों के बीच टसल होती है, इसको भी हम लोग देखेंगे। बाय द वे, अगर आपको अगेन ऐसे शॉर्ट नोट्स अवेल करने हैं, आप देख लें कैसे फ्लो चार्ट्स हमने बनाए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स क्विज का लिंक दिया गया, गूगल फॉर्म में जाके आप क्विज अटेम्प्ट करें, अपने डिटेल्स मेक श्योर करें कि आप एक्यूरेट फिल करें, ताकि हम लोग वहाँ पे फिर आपको जो इस चैप्टर के शॉर्ट नोट्स है वो भेज सकें। अगर आपको इससे पिछले चैप्टर किंग्स एंड क्रॉनिकल्स के शॉर्ट नोट्स चाहिए तो उसकी भी क्विज की लिंक हमने डाल दी है, वहाँ पे भी आप दोनों सेपरेट क्विज को अटेम्प्ट करके, क्विज में क्या होता है, पांच बहुत साधारण सवाल होंगे इस चैप्टर से रिलेटेड, आपको उनको अटेम्प्ट करना है। सही अगर होंगे तो हम आपको क्विज के रिजल्ट के मद्देनजर रखते हुए आपको जो शॉर्ट नोट्स है आपके मेल पे, अगर आपने मेल भेजा तो वहाँ पे, अगर आपने नंबर भेजा तो वहाँ पे डिलीवर कर देंगे। एंड अगर आपको इसी तरीके से फ्लो चार्ट्स वगैरह, डायग्राम्स वगैरह बना के आंसर लिखना है ताकि एक एग्जामिनर के नज़र में इंप्रेशन बने, do enroll in our answer writing course. इस आंसर राइटिंग कोर्स के बारे में जानने के लिए नीचे जो नंबर दिया गया है उस पर कॉल करके सारी चीज़ें आप पता कर सकते हैं। जिस हिसाब से हम लोग वैल्यू दे रहे हैं, अस्सी पचासी दिन आपके साथ लगातार काम करेंगे, वन कॉल दूर है आपसे, कभी भी कोई दिक्कत है एक मैसेज करो, एक कॉल करो, तुरंत आपको कंसल्टेंसी मिलती है। कोई भी चैनल, कोई भी कंटेंट क्रिएटर ये चीज़ें आपको नहीं दे सकता है। इस प्राइस पे इतनी वैल्यू इंपॉसिबल है किसी के लिए देना, but we have done this. तो चेक दैट आउट की क्या चीज़ है। पहाड़ियाज की बेसिक फीचर्स की बात करें तो ये राजमहल हिल्स में रहा करते थे। छोटा नागपुर में एक पहाड़ी है राजमहल हिल की। क्या क्या इनके मीन्स ऑफ लाइवलीहुड थे, कैसे जिंदा रहते थे, तो शिकार क्या करते थे, शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते थे, इधर से उधर, अभी पाँच साल इधर खेती की, पाँच साल उधर खेती किया। तो जितने भी शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स होते हैं वो क्या करते हैं, फॉरेस्ट खाली किया, जंगलों को काटा, फिर पेड़ों को काट लिया, और पेड़ों को काटने के बाद जो उनके स्टबल्स बचते हैं उनको जला देते थे, और जलाने के बाद पूरी जो ज़मीन है उनमें राख भर गया। उस राख को हटाने के लिए, और राख में क्या पोटैश होता था, फर्टिलाइजर है ये, तो उस पोटा-, वो जो पोटैश है ज़मीन में मिल भी गया, और उस राख के ऊपर अब हमने घास हटा दी कुदाली के जरिए। तो जितने भी शिफ्टिंग कल्टीवेटर, कल्टीवेटर्स है पहाड़ियाज की तरह, उनको हो से यहाँ पे सिंबलाइज किया गया। यहाँ पे पर्टिकुलरली पहाड़ियाज को ही हो से सिंबलाइज किया गया क्योंकि ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन में कुदाल का ज़्यादा रोल होता है। फिर इसके बाद वो लोग चारकोल का भी प्रोडक्शन करते थे ईंधन के लिए, फिर सिल्क वॉर्म भी रियर करते थे ताकि कपड़े वगैरह प्रोड्यूस कर सके। जितने भी पहाड़ियाज होते थे हर एक ट्राइब का अपना अपना एक चीफ होता था, सरदार होता था, ठीक है। बहुत सारे ट्राइब से पहाड़ियाज में एक ट्राइब नहीं थी, बहुत सारे अलग अलग छोटे छोटे ट्राइब से थ्रू आउट द राजमहल हिल्स इनकी आबादी फैली हुई थी। अब बात करते हैं इनके प्लेन्स के लोगों से किससे ताल्लुकात थे, तो प्लेन में ये क्या क्या करते थे, मैदानी क्षेत्रों में ये लगातार रेड किया करते थे। एक तो ये पहाड़ों में रहा करते थे तो इनकी जो फिजिकल बनावट थी वो थोड़ी सी ज़्यादा आप कह लें तो स्ट्रॉन्ग थी एज कंपेयर टू जो प्लेन के लोग थे, बहुत ही शक्तिशाली थे। तो अक्सर ये मैदानी क्षेत्रों में रेड किया करते थे। और रेड क्यों क्या करते थे, सबसे पहला कि रिसोर्सेज चाहिए, किसी के घर पे आक्रमण करके वहाँ से फलानी चीज़ें उठा ली, वहाँ से चलानी चीज़ें उठा ली। और दूसरी चीज़ बार बार ये इसलिए भी रेड करते थे ताकि ये इस बात को असर्ट कर सके, इस बात को जोर दे के बता सके कि हम तुमसे बड़े हैं, जो पहाड़ के लोग हैं वो तुमसे शक्तिशाली हैं एंड तुमसे बड़े हैं। कभी-कभी ये ज़मींदारों के यहाँ भी पहुँच जाते थे, उनसे भी रंगदारी लिया करते थे। और ट्रेडर्स, चूंकि ये राजमहल की पहाड़ियों में रहते थे, तो इस पहाड़ी से उस पहाड़ी पर अगर किसी ट्रेडर को सामान अपना पास करवाना है तो उन ट्रेडर्स को, इन पहाड़िया चीफ को कुछ पैसा देना पड़ता था एक्सटॉर्शन के रूप में, रंगदारी जिसे कहते हैं उसके रूप में। अगर वो नहीं देंगे तो इनका जो सामान है वो इस पहाड़ से उस पहाड़ पास ही नहीं होगा। तो this kind of relationship was with the Pahadiyas and plains people. अगर ब्रिटिशर्स की बात करें तो ब्रिटिशर्स के साथ कुछ कुछ मसाइल थे। सबसे पहला तो ये जो पहाड़ियाज है उनके साथ रीज़न ऑफ कॉन्फ्लिक्ट क्या था ब्रिटिशर्स का, तो सबसे पहला रीज़न था कि पहाड़ियाज जो वो सेटल्ड एग्रीकल्चर नहीं करना चाहते थे, वो शिफ्टिंग कल्टीवेशन ही करना चाहते थे और घुमंतु ट्राइब थी, एक जगह से दूसरी जगह हमेशा घूमते रहते थे। लेकिन ब्रिटिशर्स चाहते थे कि चूंकि मेहनती है तो इनसे हम लोग सेटल्ड एग्रीकल्चर करवा ले राजमहल की पहाड़ियों के नीचे। तो राजमहल की पहाड़ियों के नीचे इनके पास प्रपोजल डाला गया कि आप सेटल एग्रीकल्चर करो, पहाड़ियाज ने कहा कि हम लोग नहीं करने वाले। तो अब दो ही तरीके थे, या तो इनको मना लिया जाए या नहीं तो इनको भगा दिया जाए। तो भगाने का रास्ता पहले अख्तियार करते हैं ब्रिटिशर्स एंड सेवनटीन सेवेंटीज़ में पॉलिसी ऑफ एक्सटर्मिनेशन लॉन्च की जाती है ब्रिटिश अथॉरिटी द्वारा कि जहां भी पहाड़ियाज को देखो गोली मार दो। अब जब इस चीज़ से काम नहीं बढ़ रही थी और ज़्यादा ये जो टसर है वो बढ़ती जा रही थी, तो सेवनटीन एटीज़ में भागलपुर के एक कलेक्टर थे ऑगस्टस क्लीवलैंड, उन्होंने कहा कि पहाड़ियाज को मार धाड़ के कुछ फ़ायदा हमारा होगा नहीं, क्योंकि अल्टीमेटली क्या होगा, उनको मारेंगे, उनकी आबादी कम होगी तो नुकसान हमारा ही है, वो बहुत मेहनती लोग हैं, वो काम आ सकते हैं हमारे। तो एक पॉलिसी ऑफ पैसिफिकेशन उन्होंने लॉन्च की। उन्होंने पहाड़ियाज ट्राइब के चीफ्स को बुलाया, कहा कि हम आपको एनुअल अलाउंसेस देंगे, आपके लिए अच्छी सुविधा देंगे आपके लोगों के रहने के लिए। आपको क्या करना है, हमारे कहने के अनुसार सेटल एग्रीकल्चर करना है। इतनी सारी फीचर्स, इतनी सारी चीज़ें हम लोग दे रहे हैं, आपको अपनी जो आइडेंटिटी है बस उसे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। बहुत सारे पहाड़िया जो चीफ है वो तो मानते ही नहीं है, कुछ कुछ जिन्होंने माना वो अपनी अथॉरिटी ही लूज़ कर जाते हैं। उनके जो लोग थे उन्होंने कहा कि अब तो आप हमारे सरदार रहे ही नहीं, क्योंकि आपने तो अपना सौदा कर लिया, हमारा सौदा कर लिया बरतानिया की हुकूमत के साथ। तो ये जो है पॉलिसी ऑफ पैसिफिकेशन से भी कोई ज़्यादा रिजल्ट नहीं मिलता है। और जैसे जैसे पैसिफिकेशन की पॉलिसी आगे बढ़ती है, एक के बाद एक ऑफिशियल्स आ रहे थे, पहाड़िया चीफ से मिल रहे थे और समझाने की कोशिश कर रहे थे, तो उन्होंने सोचा कि भाई अब हम लोग क्या करते हैं, ये राजमहल हिल की तराई छोड़ के और पहाड़ों में ऊपर चले जाते हैं ताकि ये लोग हमें परेशानी ना कर सकें। तो व्हाट वाज द कंक्लूजन? एक और कारण था कि ब्रिटिशर्स जब संथालों को लेके आते हैं, उसके बारे में अगले स्लाइड में पढ़ेंगे। तो जब संथालों को लेके आते हैं एंड पहाड़िया ने देखा कि भाई ब्रिटिशर्स से और संथालों से मुकाबला करके हमारा कुछ फ़ायदा होगा नहीं, हम कितना अच्छा शांतिपूर्ण जीवन जी रहे थे, तो वो पहाड़ों के और ऊपर चले जाएंगे, deep into the mountain. They receded deep into the mountains to became isolated with all those Santhals, जितने भी जमींदार थे उनसे, जितने भी ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे उन सबसे अलग थलग होने के लिए। That was basically the life of Pahadiyas. एक स्लाइड में बात करते हैं संथालों के बारे में। सबसे पहले शुरुआत करेंगे संथाल कौन थे, बेसिक फीचर्स। उसके बाद बात करेंगे संथाल जो है पहाड़ियाज के साथ क्यों इनकी टसल होती है एंड क्या कंक्लूजन निकलता है इनके टसल के बाद। एंड संथाल रेबेलियन को देखेंगे कि ब्रिटिशर्स ही संथाल को लाते हैं एंड संथाल क्यों ब्रिटिशर्स के खिलाफ ही बगावत करते हैं। इन सारी चीज़ों को एक एक करके देखेंगे। बेसिक फीचर्स की बात करें तो संथाल के बारे में कहा जाता है कि नॉर्थ ईस्ट से आए थे, कुछ लोग कहते हैं कि आंध्र प्रदेश के इलाके से भी आए थे, लेकिन सेवनटीन एटीज़ के आसपास ये बंगाल में जमा होने शुरू होते हैं। बहुत मेहनती ट्राइब थी, तो ज़मींदारों ने देखा कि चूंकि ये बहुत मेहनती है तो हम लोग इसे अपने खेतों में काम करवाते हैं। और जब ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने देखा कि एक जनजाति आई है जो ज़मींदारों के खेतों में जी लगा के काम कर रही है, तो इनके पास एक तरकीब सूझी। इन्होंने देखा कि भाई पहाड़ियाज बहुत ज़्यादा बगावत कर रहे हैं, वो सेटल एग्रीकल्चर करना नहीं चाहते हैं, और संथाल बहुत मेहनती है, अगर हम इन्हें थोड़ा सा लोभ लालच दे दे तो ये सेटल एग्रीकल्चर करने को तैयार हो जाएंगे। तो चूंकि जैसे लोहे को लोहा ही काटता है, ऐसे ही ब्रिटिशर्स ने इन्हें यूज़ किया पहाड़ियाज के अगेंस्ट। होता क्या है, संथालों को एक ज़मीन दी जाती है 1832 में, जिसको कहते हैं दामिने को। राजमहल की पहाड़ियों के नीचे वो ज़मीन दी गई। दामिने को मतलब पहाड़ के नीचे, फुटहिल्स ऑफ द माउंटेन। दामिन मतलब आपका जो तराई है वो, और को मतलब माउंटेन। तो राजमहल की पहाड़ियों के नीचे इनको ज़मीन दी गई और उस ज़मीन में कहा गया ये ज़मीन आपकी है, आप इसमें सेटल एग्रीकल्चर करो, अगर बाहर का कोई भी आता है मार के भगा दो। और वो जो ज़मीन है वो पहाड़ियाज से बिना पूछे इनके इनके नाम कर दी गई थी। तो पहाड़ियाज की बहुत खासी अच्छी खासी आबादी वहाँ पे ऑलरेडी रह रही थी। संथाल क्या करते थे, सेटल एग्रीकल्चर को बढ़ाने के लिए पहाड़ियाज के पहाड़ियाज को एक्सपेल करना शुरू किया, इनको भगाना शुरू किया कि ये ज़मीनें हमारी है, यहाँ पे हम लोग सेटल एग्रीकल्चर करते हैं, अगर तुम इसमें साथ नहीं दे सकते तो तुम यहाँ से निकल जाओ। तो इस तरीके से इनके और पहाड़ियाज के जो बीच है वो लड़ाई होती है। संथाल थोड़े से ज़्यादा शक्तिशाली थे पहाड़ियाज से, तो ये जो है जीत जाते हैं। एंड अल्टीमेटली ये भी एक रीज़न था कि पहाड़ियाज क्यों deep down in the mountains चले जाते हैं, ताकि ये संथालों से भी इनका सामना ना हो। So this battle was known as hoe and plough, क्योंकि संथाल जो है वो सेटल एग्रीकल्चर करते थे, इसीलिए इन्हें हल से कैरेक्टराइज किया गया है। और ये जो पहाड़ियाज है वो शिफ्टिंग कल्टिवेशन करते थे, इसीलिए इन्हें हो से यानी कि कुदाली से कैरेक्टराइज करा गया है। नाउ संथाल रेबेलियन के बारे में समझेंगे, बैकग्राउंड सबसे पहले समझ लेते हैं, फिर रेबेलियन के नेचर को समझेंगे। बैकग्राउंड में बात करें तो संथालों को जब ये सेटल करते हैं ना ब्रिटिशर्स दामिने कोह में, तो इनकी आबादी दिन ब दिन बढ़ती जाती है। अब इनके पास ज़मीन थी, इनके पास एक काम था सेटल एग्रीकल्चर करने का। एग्रीकल्चर जैसे जैसे बढ़ता है, इनके पास कुछ आमदनी हुई, इनकी पॉपुलेशन बहुत जल्दी बढ़ जाती है। तीस पैंतीस साल में इनकी पॉपुलेशन बहुत बढ़ गई, पॉपुलेशन डेंसिटी, इनके सेटलमेंट्स बहुत चार गुने पाँच गुने मात्रा में बढ़े थे। अब जब ये चीज़ें हो गई तो संथालों को एक्सप्लॉइट किया जाने लगा। सबसे पहले ब्रिटिशर्स ने देखा कि बहुत मेहनती है तो लगातार टैक्सेस के जो रेट है वो बढ़ाए जा रहे थे। अब ये इंक्रीज इन टैक्स रेट ये एक परेशानी की चीज़ थी। दूसरी चीज़, अब ये जो टैक्स रेट लगातार बढ़ाए जा रहे हैं, अगर संथाल इनको बीट नहीं कर पाएंगे तो वो क्या करेंगे, लोन्स लेंगे। लोन्स वो लेते थे मनी लेंडर से, और मनी लेंडर को ये लोग कहते थे दिकूज। और ये जो दिकूज थे ये इस बात को जानते थे कि संथाल जो है वो पढ़े लिखे नहीं है, तो औने पौने इंटरेस्ट पे इनको जो है लोन दिए जाते थे और उस इंटरेस्ट को ये चुका नहीं पाते थे। तो हैवी इंटरेस्ट भी एक इनका एक्सप्लॉयटेशन का कारण था। और ज़मींदारों ने देखा कि भाई दिन ब दिन इनकी जो ज़मीन है वो बढ़ती जा रही है, तो कुछ कुछ ज़मीन इनकी हड़पनी शुरू की ज़मींदारों ने। ये सारे एक्सप्लॉयटेशन की वजह से संथाल जो है वो रेबेलियन करना शुरू करते हैं। 1855 थर्टीथ जून को दो लीडर थे, सिद्धू मुर्मू और कानू मुर्मू, और भी बहुत सारे चार पांच इनके दोस्त थे, भाई थे। इनके नेतृत्व में दस हज़ार संथाल जो है वो एकत्रित होते हैं एंड उन्होंने बरतानिया की हुकूमत जो कि मनी लेंडर्स को बचा रही थी, जो कि हैवी टैक्सेस लगा रही थी लगातार लगातार, एंड जिनके पेट्रोल जो ज़मींदारों को भी बचा रही थी, इनके खिलाफ अब लड़ाई लड़नी शुरू करते हैं। लड़ाई जो है ऑब्वियसली हारी जाएंगी क्योंकि इनके पास एडवांस वेपन तो है नहीं, वही तीर कमान है और ब्रिटिशर्स के पास तो तोप है, बंदूकें हैं, राइफल्स हैं, तो कहीं से भी बैटल जो है वो फेयर नहीं था, अनफेयर बैटल था। और अल्टीमेटली कंक्लूजन भी यही होता है, द रेबेलियन एंडेड इन 1856। बहुत हैवीली क्रश किया जाता है, बहुत हैवीली, मतलब जुल्म कर देते हैं सीधे संथालों पे। और उसके बाद एक संथाल परगना बनाया गया, ठीक है, कुछ इलाके भागलपुर से लिए गए, कुछ इलाके बंगाल से लिए गए, कुछ इलाके छत्तीसगढ़ से लिए गए, कुछ इलाके जो है ऊपर से भी लिए गए, जो हमारा नॉर्थ बिहार का इलाका, नॉर्थ ईस्ट बिहार का इलाका, वहाँ से भी लिए गए, और एक संथाल परगना बनाया गया। और आज के ज़माने में भी हम लोग कोशिश करते हैं कि कैसे भी जो जनजातियाँ हैं, जो हमारे ट्राइब्स रहते हैं, मध्य प्रदेश में अच्छी खासी आबादी है, झारखंड में अच्छी खासी आबादी है, छत्तीसगढ़ में अच्छी खासी आबादी है, तो इनकी जो इंडिपेंडेंस है और इनकी जो सॉवरेनिटी है, सॉवरेनिटी तो नहीं कहूँगा, इनकी जो डिग्निटी है एंड जिस हिसाब से ये लोग अपने नेचर को, फॉरेस्ट को एक घर के तौर पर ट्रीट करते हैं, जैसे पहाड़ियाज करते थे, जैसे संथाल करते थे, इस चीज़ को हम लोग कभी भी एक्सप्लॉइट करने की कोशिश ना करें। जो इनका कल्चर है उसको कभी भी डाइल्यूट ना होने दें, ये हमारी जिम्मेदारी है और आज भी हर एक सरकार इसके तरफ काम करने में अग्रसर है। That was all about the life of Santhals and the Santhal rebellion. आप इसमें एक अच्छा आंसर बना सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर तो वीडियो आएगी ही आएगी। By the way answer writing course में इस चैप्टर का हमने तकरीबन 50 से 60 क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट करवा दिया है, आप उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। जितने भी क्वेश्चन है आप अटेम्प्ट करें। और जो चेकिंग होती है वो पर्सनलाइज चेकिंग होती है, मतलब मैं हर एक कॉपी चेक करता हूँ, हर एक कॉपी चेक करके वहाँ पर रिमार्क्स देता हूँ, सजेशंस देता हूँ। किसी को अगर ज़्यादा रिमार्क्स की ज़रूरत है तो मैं तुरंत उनके साथ मीट अरेंज कर लेता हूँ, मैं हूँ या आयुष सर हूँ, तुरंत हम लोग मीट अरेंज करते हैं। अभी आपके सामने वीडियोज़ भी आएंगे कुछ कुछ मीट्स की, जिस प्रकार की भी प्रॉब्लम है उसका निपटारा किया जाता है। So don't worry about anything. अगर आप बहुत बिगिनर हैं तो भी आप बहुत आगे जा सकते हैं, अगर आप एडवांस लेवल पे लिखते हैं तो आपकी ज़रूरत है ही है, ताकि आप अपने पीयर्स को गाइड कर सकें और अपनी चीज़ को, अपने स्किल को होन कर सकें, जो तलवार है उसकी धार आप तेज़ कर सकें। That was the life of Santhals. अब लास्ट में बात कर लेते हैं बुकैनन के अकाउंट्स की। बुकैनन पहले थे कौन, उनके बारे में समझ लें। फ्रांसिस बुकैनन एक सर्जन थे जो गवर्नर जनरल जो हमारे रिचर्ड वेलिजली है उनके यहाँ काम करते थे। सत्रह सौ अट्ठानवे से लेकर अठारह सौ पाँच तक ही हमारे गवर्नर जनरल रहे।
ये प्रोफेशन से तो सर्जन थे बट इनकी जानकारी बहुत अलग अलग फील्ड्स में थी। जैसे ज्योग्राफी में जानकारी थी, इनको माइनिंग की नॉलेज थी, ये बहुत अच्छे सर्वेयर थे, जियोलॉजी की बहुत अच्छी खासी नॉलेज थी। तो इन्होंने अपने सर्वेज और एक्सपीरियंसेस थे, ये अलग अलग जगहों पे जाते थे और चीज़ों का ब्यौरा लिखते थे और इससे ईस्ट इंडिया कंपनी की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको काफ़ी मदद मिली इनके टैक्स वगैरह से। और ईस्ट इंडिया कंपनी जो है अपने सरकारी खर्चे पे इनको अलग अलग जगह पे भेजती भी थी ताकि वो जाके एनालाइज कर सके। और बुकानन नहीं तो हमें ब्यौरा दिया है पहाड़ियाज का, बुकानन नहीं तो हमें बताया है कि किस तरीके से संथालों ने सेटल्ड एग्रीकल्चर करके ज़मीनों को बहुत अच्छा बना दिया था। ऐसा लग रहा था कि ये जो है यूरोप की एक फार्म लैंड्स हैं। अब बुकैनन किसके बारे में लिखते थे और फ्रांसिस बुकैनन को बुकैनन हैमिल्टन भी कहते हैं क्योंकि हैमिल्टन जो उनका टाइटल है। तो कंटेंट्स इनके एग्रीकल्चर पे बेस्ड होते थे, माइनिंग पे बेस्ड होते थे, ज्योग्राफी पे बेस्ड होते थे, रेवेन्यू पे बेस्ड होते थे, जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में भी इन्होंने बहुत कुछ लिखा है। अब अगर इनके कंटेंट की बात करें तो एक सवाल बहुत ज़्यादा हमारे दिमाग में आता है कि आर दे रिलायबल, क्या इनके कंटेंट्स रिलायबल है या नहीं है? तो इनके कंटेंट्स हम लोग रेफर तो कर सकते हैं बट ये रिलायबल इसलिए नहीं है क्योंकि ये एम्प्लॉय थी ईस्ट इंडिया कंपनी के और जितनी भी इनकी ऑब्जर्वेशन है, जितनी भी चीज़ें उन्होंने लिखी है वो सारी चीज़ें कॉलोनियल इंटरेस्ट से प्रभावित थी। जैसे वो संथालों को प्रमोट करते, संथालों की बड़ाई करते इसलिए क्योंकि वो सेटल एग्रीकल्चर करते थे और पहाड़ियाज को क्रिटिसाइज करते क्योंकि वो शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते थे। बट हम लोग ऐसा नहीं कर सक कह सकते कि जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन करता है वो बुरा है। ईस्ट इंडिया कंपनी की नज़र में बुरा है क्योंकि शिफ्टिंग कल्टीवेशन से उनके लैंड रेवेन्यू में इजाफा नहीं होगा, सेटल एग्रीकल्चर करने पे उनके लैंड रेवेन्यू में इजाफा होगा, इसीलिए वो संथाल्स को प्रमोट कर रहे थे और इसीलिए बुकैनन भी संथालों के गाँव की बहुत बढ़ चढ़ के तारीफ करते हैं। तो that was all about the accounts of Buchanan and his credibility. ये जो चैप्टर है ये आपका यहाँ पे खत्म होता है। दखन रायत के बारे में आपको कुछ नहीं पढ़ना है। डेक्कन रॉयट्स में क्या क्या रीजंस थे, कौन कौन सी पार्टीज इन्वॉल्व थी, कमीशन में क्या क्या चीज़ें हुई, क्या इंपैक्ट हुए, इन सबको सीबीएसई ने रिड्यूस कर दिया है। आपके पास सिलेबस के तौर पे बस यही चीज़ है। अब इसमें आपको अपनी प्रिपरेशन को अगर नेक्स्ट लेवल पे ले जाना है, do enroll in answer writing course, नीचे जो नंबर दिया गया वहाँ पे आप पता कर सकते हैं क्या क्या फीचर्स है। आने वाले समय में बहुत एक्साइटिंग ऑफर्स भी हम लोग ला रहे हैं ताकि और भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो इसमें जुड़ सके। एंड अगर आपको ऐसे शॉर्ट नोट्स अवेल करने हैं किंग्स एंड क्रॉनिकल्स के एंड इस चैप्टर के, दोनों ही चैप्टर की जो क्विजेज हैं उनका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। एक एक क्विज को अटेम्प्ट करो एंड मेक श्योर कि जो भी डिटेल्स आप सबमिट करोगे, चाहे वो आपका ईमेल आईडी हो, आपके नाम हो या आपका फ़ोन नंबर हो, वो सही होनी चाहिए ताकि हम लोग आपको जब वो लिंक भेजे, वो ड्राइव के लिंक जहाँ पे हमने ये शॉर्ट नोट्स अपलोड किए हैं, तो वो लिंक जो है वो आपके पास चला जाए, वो इनवैलिड ना बताए। Thank you for watching and if this content make sense to you, अगर आपको लगता है कि जो Quick Revision सीरीज़ है आपके लिए हेल्पफुल है, अगर आपको लगता है कि हमारे कंटेंट्स आपके लिए हेल्पफुल है, क्योंकि हमने स्टैट्स देखा है बहुत सारे ऐसे लोग हमारी वीडियोस देखते हैं जो सब्सक्राइब नहीं कर सब्सक्राइब नहीं करते, और चूंकि वो सब्सक्राइब नहीं करते तो वो ठीक एग्जाम से एक दिन पहले आके कहते हैं कि सर ये वीडियो बना दो। अब आपने अगर सब्सक्राइब किया होता तभी हमें पता चल पाता कि आपकी ये डिमांड्स हैं। अब आपने एक दिन पहले सब्सक्राइब किया और कहते हो कि ये वीडियो बना दो, तो हम लोग कोई रोबोट तो है नहीं है। तो मेक श्योर कि जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हो सब्सक्राइब जरूर करो, क्योंकि हम लोग अलग टाइप के कॉन्टेंट्स बनाते हैं। कॉन्टेंट्स में डेप्थ होती है, चीज़ों में वैल्यू क्रिएट करने की कोशिश करते हैं एंड आपके हमेशा से ही जस्टिस करने की कोशिश रही हमारी, कभी भी आपका टाइम और हमारा टाइम ज़ाया ना जाए, यही कोशिश रहती है मेरी तरफ से। Thank you for watching, have a great day and do vaccinated. अगर आपने अभी तक वैक्सीन नहीं लिया है तो मेक श्योर कि आप वैक्सीन ले लें।